Good evening students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में अशोक के लघु स्तंभ लेखों एवं उसके सप्त स्तंभ लेखों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने अशोक के शिलालेखों, उस, उनके विषयों तथा उसके लघु शिलालेखों के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और परीक्षा उपयोगी इतिहास से संबंधित जानकारी आप तक उपलब्ध हो सके। तो देखिए, बिना समय गंवाए हम पढ़ते हैं अशोक के लघु स्तंभ लेखों एवं उसके सप्त स्तंभ लेखों के बारे में, जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो देख चलिए देखते हैं अशोक के लघु स्तंभ लेख। अशोक के लघु स्तंभ लेख। अशोक की राजकीय घोषणाएं जिन स्तंभों पर उत्कीर्ण हैं उन्हें साधारण तौर से लघु स्तंभ लेख कहा जाता है। तो अशोक की जो राज को राजकीय घोषणाएं हैं, जैसे राजा की तरफ से घोषणाएं होती हैं, वो स्तंभों पर उत्कीर्ण की गई हैं, उन्हें ही साधारण तौर से हम लघु स्तंभ लेख कहते हैं। लघु स्तंभ लेख निम्नलिखित निम्नलिखित स्थानों से मिलते हैं। देखिएगा कौन कौन से स्थान। सांची जो राज रायसेन जिला मध्य प्रदेश में है, सारनाथ वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, कौशाम्बी इलाहाबाद के समीप, रुमिंदेई नेपाल की तराई में स्थित, निगलीवा निगाली सागर ये है नेपाल की तराई में स्थित है। तो देखिएगा, सांची सारनाथ के लघु स्तंभ लेख में अशोक अपने महामात्रों को संघ भेद रोकने का आदेश देता है। कौशाम्बी तथा प्रयाग के स्तंभों में अशोक को रानी करुवाकी द्वारा दान दिए जाने का उल्लेख है। इसे रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। लघु स्तंभ लेखों में रुमिंदेई प्रज्ञापन कई दृष्टियों से महत्वपूर्ण है। इस लेख की खोज फ्यूरर ने तथा ने की तथा जॉर्ज ब्लूमर ने इसे अनुवाद सहित इपिग्राफिया इंडिका के पांचवें खंड में प्रकाशित किया। इसके अनुसार अपने अभिषेक के बीसवें वर्ष बाद देवताओं का प्रिय राजा प्रियदर्शी स्वयं यहाँ आया तथा उसने पूजा की, क्योंकि यहाँ शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म हुआ था। अतः उसने ये वहाँ बहुत बड़ी पत्थर की दीवार बनवाई तथा एक स्तंभ स्थापित किया, क्योंकि यहाँ बुद्ध का जन्म हुआ था। अतः लुम्बिनी गांव का धार्मिक कर अर्थात जो बलि नामक कर था उसको माफ कर दिया गया तथा भाग नामक कर एक बट्टा छः से घटाकर एक बट्टा आठ भाग कर दिया था। ठीक है। निगलीवा के लेख में कनक मुनि कनक मुनि के स्तूप के संवर्धन की चर्चा हुई है। लुम्बिनी लेख में बुद्ध को शाक्य मुनि कहा गया है। तो महात्मा बुद्ध को शाक्य मुनि कहाँ पर कहा गया है? लुम्बिनी लेख में। पाली साहित्य तथा भरहुत लेखों में शाक्य मुनि के अतिरिक्त पांच पूर्व बुद्धों का उल्लेख मिलता है। वो कौन कौन से बुद्ध हैं देखिएगा, बौद्ध हैं विपसी, विपश्यनी, वेशभूणा, विश्वभू, कुकुसद, क्रकच्छंद तथा कोनागमन कनक मुनि। अशोक के पहले से ही इनके सम्मान में स्तूप निर्माण की परंपरा थी। अशोक के सप्त स्तंभ लेख देखिएगा कौन से हैं। स्तंभ लेखों की संख्या सात है, जो छह भिन्न भिन्न स्थानों में पाषाण स्तंभों पर उत्कीर्ण पाए गए हैं। ये इस प्रकार से हैं। तो लेख तो हैं सात और स्थान है छह। अब देखिएगा कौन से हैं वो। दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख, यह सर्वाधिक प्रसिद्ध स्तंभ लेख है। मध्यकालीन इतिहासकार शम्स-ए-सिराज के अनुसार मूलतः यह है उत्तर प्रदेश के सहारनपुर खिज्राबाद जिले में टोपरा नामक स्थान पर गढ़ा था। कालांतर में फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से अट्ठासी ईस्वी में द्वारा दिल्ली लाया गया। तो फिरोज शाह तुगलक द्वारा कौन सा जो लघु स्तंभ लेख है वो लाया गया? वह दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख। उसने उसे फिरोजाबाद में कोटला के ऊपर स्थापित करवाया था। इसे फिरोज शाह की लाट, भीमसेन की लाट, दिल्ली शिवालिक की लाट, सुनहरी लाट आदि नामों से भी जाना जाता है। इस पर अशोक के सातों लेख उत्कीर्ण हैं, जबकि अन्य पर केवल छह ही लेख मिलते हैं। तो जो अशोक के सात लेख थे और जो छह स्थानों से मिले उनमें से जो दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख है उस पर सात लेख मिले हैं, जबकि अन्य जो छह हैं उन अन्य जो पांच हैं उन पर छह लेख ही मिले हैं। सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने इसका वाचन कर अंग्रेजी में अनुवाद किया था। दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख पर चौहान शासक विग्रहराज फोर्थ, जो बीसलदेव के नाम से भी जाना जाता है, का भी नाम में मिलता है, ठीक है ना। दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख, यह भी पहले मेरठ में था तथा बाद में फिरोज तुगलक द्वारा दिल्ली में लाया गया था। लोरिया अरराज बिहार के चंपारण जिले में स्थित है। रमपुरवा चंपारण बिहार में। प्रयाग या इलाहाबाद स्तंभ लेख, यह पहले कौशाम्बी में था तथा बाद में अकबर द्वारा लाकर इलाहाबाद के किले में रखवाया गया। यहाँ से अशोक के अलावा समुद्रगुप्त का अभिलेख, प्रयाग प्रशस्ति, जहांगीर का अभिलेख, बीरबल का अभिलेख भी मिला है। सात राज्यों का जो छह स्थानों से पाषाण स्तंभों पर उत्कीर्ण की गई हैं का हिंदी अनुवाद इस प्रकार से है। जो सात राज्ञाएं हैं वो छह स्थानों से मिले हैं, वो देखिएगा क्या क्या आज्ञाएं हैं। तो आज्ञा पहली, राजाज्ञा फर्स्ट, देवानाम प्रिय प्रियदर्शी राजा कहता है, मैंने अपने अभिलेख के अभिषेक के छब्बीसवें वर्ष बाद यह धर्म लिपि लिखवाई। धर्म की तीव्र कामना, कठोर परीक्षा, अत्यधिक आज्ञा पालन, अत्यधिक भय, अत्यधिक उत्साह के बिना इस लोक तथा परलोक के सुख की प्राप्ति कठिन है।
परंतु मेरे प्रयत्नों से लोगों का धर्मानुराग और प्रेम बढ़ता गया और प्रतिदिन बढ़ता ही जाएगा। मेरे उच्च को उच्च, छोटे या मध्यम अधिकारी स्वयं धर्म का पालन करते हैं और चंचल मन वालों को धर्म पालन की प्रेरणा के उपयुक्त होने के कारण उनसे भी धर्म पालन कराते हैं। सीमांत प्रदेशों के महामात्र भी ऐसा ही कराते हैं। इन सब के लिए आज्ञा है कि धर्मानुसार लोगों का पोषण करो, धर्मानुसार शासन का विधान करो, धर्म के द्वारा उन्हें सुख पहुंचाओ और धर्मानुसार शासन करो। राजा क्या सेकंड, देवानाम प्रिय प्रियदर्शी राजा कहता है धर्म श्रेष्ठ है, पर धर्म क्या है? पापों का अभाव, अच्छा काम, दया, दान, सत्य, पवित्रता। मैंने कई प्रकार के से चक्षुदान अर्थात ज्ञान दृष्टि किया है। दोपायों, चौपायों, पक्षियों तथा जलचरों पर अनेक प्रकार के उपकार मेरे द्वारा किए गए, यहाँ तक कि उन्हें जीवनदान भी दिया गया है। मैंने दूसरे बहुत से पुण्य कर्म किए। यह धर्म लिपि लिखवाई गई कि वे मेरा अनुकरण करें तथा यह चिरस्थायी रहे। इसके अनुसार चलने वाला शुभ कार्य करेगा। राजा क्या थर्ड, देवानाम प्रिय प्रियदर्शी कहता है मनुष्य केवल अपने अच्छे काम ही देखता है। यह अपने से वो कहता है मैंने यह अच्छा काम किया है, वह अपना पाप कभी नहीं देखता और अपने से यह नहीं कहता। ठीक है, मैंने यह पाप किया है अथवा यह वास्तव में बुरा काम है, पर यह ऐसी वस्तु है जिसमें आत्मनिरीक्षण कठिन है, फिर भी देखना चाहिए और अपने से कहना चाहिए। ये विषय विकार, प्रचंडता, क्रूरता, क्रोध, घमंड, ईर्ष्या आदि दुर्गुण उत्पन्न करते हैं तथा उनके कारण मेरा पतन हो सकता है। यह भी सदा ध्यान रखना चाहिए कि इस लोक और परलोक में भी लाभ हो गया। राजा क्या फोर्थ, मैंने अपने अभिषेक के 26वें वर्ष बाद यह धम्मलिपि लिखवाई। लाखों लोगों के ऊपर रज्जुकों को नियुक्त किया है। मैंने उन्हें न्यायिक अनुसंधान तथा दंड में स्वतंत्र बना दिया, जिससे वे अपना कर्तव्य विश्वास के साथ और निडर होकर पूरा करें, जनपदों के लोगों का हित और सुख उत्पन्न करें तथा उनका उपकार करें। वे सुख और दुख के कारणों को जानेंगे और जनपदों के लोगों तथा धर्मयुक्त जनों को प्रेरणा प्रदान करेंगे, जिससे उन्हें इस लोक और परलोक में सुख मिल सके। रज्जुक मेरी आज्ञा पालन को तत्पर हैं और चूंकि रज्जुक मेरी आज्ञा का पालन करना चाहते हैं, अतः कर्मचारी भी मेरी इच्छाओं का पालन करेंगे। वे भी कुछ को उपदेश देंगे जिससे रज्जुक मुझे प्रसन्न करने का प्रयत्न करेंगे।
जिस प्रकार संतान को योग्य धाय को सौंप कर आश्वस्त होते हैं, यह सोचकर कि योग्य धाय मेरी संतान को सुख देने की चेष्टा करती है, इसी प्रकार रज्जुक जनपदों के हित सुख के लिए नियुक्त किए गए हैं, जिससे वे निर्मय और निसंकोच होकर प्रसन्न मन से अपने कर्तव्य का पालन करें। इस कारण मैंने न्यायिक अनुसंधान और दंड के बारे में उन्हें स्वतंत्र कर दिया है। यह वांछनीय है क्या है? व्यवहार समता और दंड समता। मैंने यह आदेश दिया है, जो कैद है, जिन्हें सजाएं दी जा चुकी हैं तथा जिन्हें मृत्युदंड दिया गया है, उन्हें तीन दिनों की छूट दी गई है। या तो उनके संबंधी इस बीच उनके प्राण बचाने के लिए कुछ रज्जुकों से दंड कम करा लें अथवा आध्यात्मिक विनाश से बचने के लिए वे परलोक का विचार कर दान दे सकें और व्रत रख सकें। मेरी इच्छा है कि कारावास के अवधि में भी वे परलोक में सुख के लिए प्रसन्न कर सके और अनेक प्रकार के धार्मिक आचरणों, आत्मसंयम और उदारता की मनुष्यों में अभिवृद्धि हो। राजा क्या फिफ्थ। देवानाम प्रिय प्रियदर्शी कहता है, अपने अभिषेक के छब्बीसवें वर्ष मैंने निम्नलिखित जीवों का वध निषिद्ध किया। सुख, सारिका, अरुण, चक्रवाक, हंस, नंदीमुख, गेलाट, जतुका, अम्बाक, पीलिका, कच्छ, कच्छई, अस्थिहीन, मत्स्य, वेद व्यंक, गंगा पपुटक, संकुचमच्छ, कछुआ और शाही खरगोश जैसे गिलहरी, बारहसिंहे, सांड, घर के कीट, गेंडा, श्वेत कपोत, ग्राम कपोत और ऐसे सभी चौपाए जो खाने न खाए न जाते हों और अन्य किसी काम न आते हों, इनको मारा न जाए। ठीक है। गर्भिणी अथवा स्तन स्तनधाय शिशु वाली भेड़, बकरी और सूकरी तथा उनके छह माह के छोटे बच्चे मुर्गों को बधिया न किया जाए। जिस मुंह से में कीड़े पड़ गए हों उसे न खिलाया जाए। व्यर्थ या जीव जंतुओं को मारने के लिए वन न जलाए जाएं। एक जीव को दूसरे जीव को न खिलाया जाए। तीनों ऋतुओं की पूर्णिमा और तेज की पूर्णिमा के दिन आसपास मछली न मारी जाए और न बेची जाए, अर्थात पखवाड़े के चौदहवें और अगले पखवाड़े के पहले दिन और उपवासों के दिन। इन दिनों में नागवन या मीनाशियों में अन्य जीव भी न मारे जाएं। प्रत्येक पक्ष के आठवें, चौदहवें और पंद्रहवें दिन तिष्य और पुनर्वसु के दिन तीनों ऋतुओं की पूर्णिमा को तथा दूसरे त्योहारों पर बैलों, मेढों, सुवरों अथवा अन्य जानवरों को बधिया न किया जाए। तिस्य पुनर्वसु ऋतुओं की पूर्णिमा पूर्णिया को प्रत्येक ऋतु की पूर्णिमा वाले पक्ष में घोड़ों और बैलों को न दागा जाए। 26 वर्ष पहले अपने अभिषेक के बाद के समय में मेरे द्वारा 25 बार बंदी मुक्त कराए गए। राजा क्या सिक्स। देवानाम प्रिय प्रियदर्शी राजा कहता है, अपने अभिषेक के बारह वर्ष बाद मैंने लोगों के हित और सुख की वृद्धि के लिए ये धम्मलिपियाँ लिखवाई, जिससे उस उसके अर्थात आचरण को छोड़कर अधिकारी इसे तथा धर्म की वृद्धि को पोषित करें। ये देखकर कि जनता का सुख और हित इसमें है, मैं उनकी परीक्षा करता हूँ। उनकी भी मेरे पास हैं और उनकी भी जो दूर हैं, जैसे मैं अपने संबंधियों की परीक्षा करता हूँ। क्यों? जिससे मैं प्रजा में से कुछ लोगों को सुख पहुंचा सकूं और मैं इसके अनुसार ही आचरण करता हूं। इस तरह मैं सभी वर्गों के अधिकारियों की परीक्षा करता हूँ। मैंने सभी संप्रदायों का बहुविध आदर किया है, पर दूसरे संप्रदाय स्वयं आगे बढ़ने को मैं मुख्य चीज समझता हूँ। यह धम्मलिपि मेरे अभिषेक के छब्बीसवें वर्ष लिखवाई गई। आप देखिएगा सेवन, राजा क्या सेवन। देवानाम प्रिय प्रियदर्शी राजा ऐसा कहता है, प्राचीन काल में भी राजा सोचते थे कि मनुष्यों में धर्म कैसे बढ़े, पर धर्म की उचित वृद्धि नहीं हो सकी। इस पर देवानाम प्रिय ऐसा कहता है, मेरे मन में ये विचार आया, प्राचीन राजाओं की इच्छा थी कि प्रजा में धर्म की समुचित वृद्धि हो, पर प्रजा में धर्म की समुचित वृद्धि नहीं हुई, तो लोगों को धर्म के अनुकूल कैसे बनाया जाए, लोगों में धर्म की समुचित वृद्धि कैसे हो, मैं किस प्रकार उनमें धार्मिक वृद्धि का उत्थान कर सकता हूँ। इस पर प्रियदर्शी कहता है, मेरे मन में यह विचार आया कि मैं धर्म का आदेश कराऊं तथा लोगों को धर्म संबंधी शिक्षा देने की आज्ञा दूं, जिसको सुनकर मनुष्य उसका पालन करेंगे। धर्म की उन्नति के साथ साथ उनकी महान उन्नति होगी। इस उद्देश्य से मैंने धर्म पर कितने ही प्रज्ञापन निकलवाए तथा अनेक प्रकार से लोगों को धार्मिक शिक्षा दिलवाई। बहुत से लोगों पर मैंने अपने अधिकारी नियुक्त किए हैं, वे धर्म का प्रचार और उपदेश करेंगे। लाखों आदमियों के ऊपर रज्जुक नियुक्त किए गए हैं, उन्हें भी आदेश दिया गया है, धर्मनिष्ठ लोगों में इस तरह उपदेश करो।
देवानाम प्रिय प्रियदर्शी कहता है, सड़कों के किनारे मैंने वटवृक्ष लगवाए हैं, उनसे मनुष्यों और पशुओं को छाया मिलेगी। अमर वाटिकाएं लगवाई हैं, आठ आठ कोस पर कुएं खुदवाए हैं तथा विश्राम गृह बनवाए हैं। मैंने मनुष्यों तथा पशुओं के आराम के लिए स्थान स्थान पर बहुत से आराम गाह बनवाए हैं, पर यह सब कोई बड़ी चीज़ नहीं है। ऐसे सांसारिक सुख बढ़ाने का कार्य तो मेरे समान कई पूर्ववर्ती राजाओं ने भी किए हैं। यह सब मैंने इसलिए किया है कि लोगों में भी धर्म के ऐसे आचरण करने की प्रवृत्ति बढ़े। प्रियदर्शी राजा कहता है, मैंने विविध धर्म कार्यों के लिए धर्म महामात्र नियुक्त किए। वे साधुओं और गृहस्थियों के सभी संप्रदायों के लिए नियुक्त किए गए हैं। वे संघ के कार्य की व्यवस्था करेंगे। इसी प्रकार मैंने यह व्यवस्था की कि वे ब्राह्मणों, आजीविकों, निर्ग्रंथों तथा विविध संप्रदायों की व्यवस्था करेंगे। कई महामात्र मनुष्यों की विविध श्रेणियों और बहुत से नियत कार्यों के लिए हैं, परंतु मैंने धर्म महामात्रों की नियुक्ति केवल इन सब संप्रदायों के लिए की है। देवानाम प्रिय कहता है, ये तथा दूसरे मुख्य कर्मचारी मेरे तथा रानियों के द्वारा किए गए दान का ठीक ठीक प्रबंध करते हैं और यहाँ तथा जनपदों में मेरे समस्त अंतःपुर में उन्होंने उन्होंने भी कई प्रकार के संतोषजनक कार्य किए हैं। मैंने यह प्रबंध किया है कि वे मेरे पुत्रों तथा अन्य देवी कुमारों द्वारा दिए गए दान का इस प्रकार वितरण करें कि धर्म की उन्नति हो तथा लोग धर्म का पालन करें और इस प्रकार के लोगों में धर्म की उन्नति और धर्म का पालन बढ़ेगा, जिससे दया, दान, सत्य, पवित्रता, नम्रता तथा भलाई की वृद्धि होगी। देवानाम प्रिय राजा यह कहता है, मैंने जितने अच्छे कार्य किए लोगों ने उनका अनुसरण किया और वे वैसा ही करेंगे। ठीक है, इन कामों से उनकी उन्नति हुई और माता पिता तथा गुरुजनों की सेवा, वृद्धों के अनुसरण और ब्राह्मणों और श्रमणों, दीन दुखियों तथा दासों और मृत्युओं की के साथ भी सदाचरण बढ़ा है। देवानाम प्रिय राजा कहता है, मनुष्यों में यह धार्मिक उन्नति दो कारणों से हुई, धर्म नियत तथा निषेध। और इस विषय में नियमन का उतना ही महत्व नहीं जितना निषेध का है। धर्म निषेध वे हैं जो मैंने लागू किए, अर्थात इन इन प्राणियों का वध नहीं होगा और अनेक धार्मिक नियम हैं, परंतु निषेध द्वारा जैसे सब प्राणियों की हिंसा का निषेध और जीव मात्र की हत्या न करने से धर्म की अधिक वृद्धि हुई।
यह लेख लिखवाया गया, जिससे मेरे पुत्र और पौत्र इन कार्यों को तब तक करते हैं जब तक सूर्य और चंद्र कायम रहें और इस प्रकार मेरा अनुसरण करें। इस प्रकार मेरा अनुसरण करने से इस लोक और परलोक का सुख मिलना निश्चित है। यह धर्म लिपि मैंने अपने अभिषेक के 28 वर्ष बाद लिखवाई है। इसके विषय में देवानाम प्रिय कहता है कि यह धर्म लिपि जहाँ जहाँ शिला स्तंभ या शिला फलक हो वहाँ वहाँ खुदवाई जाए, जिससे यह चिरस्थायी रहे। तो इस वीडियो में हमने अशोक के साथ जो राजा गए हैं उनके बारे में पढ़ा, जो छह स्तंभ लेखों, जो छह जगहों से स्तंभ लेख मिले हैं उन पे लिखवाई गई हैं। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।